स्वागत है आप सभी का असरदार नुष्खे के एक और फ्रेस एपिशोड में और आज मैं बात करूंगा एक ऐसे ट्रिक्स के बारे में जिससे आपका एक नहीं कम से 15 ऐसी बिमारिया हैं जिसमें आपको फायदा पहुंच सकता है जैसे खासी, साइनेसाइटस, जुकाम, पासी, स्वास के रोग, कोलेस्टोल का बढ़ना, मुत्र का कष्ट से निकलना, मुत्र में जलन, गुर्दे की कमी, सफेद दाग, कुष्ट रोग, चर्म रोग, सरीर में जोरियां, पुरानी बिवाय, पुराना धिमा बुखार, गरभाशे में कैंस ब्लड कैंसर फेफड़ी का कैंसर जैसे असाथ धेरोगों से अगर आप आज का ये एपिसोड देखते रहे हैं दो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले करूंगा रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे कर लेजिए ताक अगर आपने तूलसी के बारे में नहीं सुना होगा तो तूलसी के बारे में जान लीजिए सबसे पहले और आपको करना ये है कि तूलसी के पत्ते को साथ पत्ता या 11 पत्ता या 21 पत्ता इसको एक खल में ऐसे खल में जिसमें मसाला न पीसा जाता हो बारीक पीसना है बिलक और इसका एक मिक्चर बना लेजे और मिक्चर बनाने के बाद इसको आपको दो से तीन महीना लगतार यूज़ करना है अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको इस सब प्रॉब्लम से या इन सब बिमारियों से निजात मिल जाएगा लेकिन मान दीजे कि अगर आपके घर में दही ना हो तो भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं कैसे कि अब आपको जो चटनी है उसके साथ सहद को मिलाना है और सहद की मातरा बहुत जादा नहीं रेखना है थोड़ा सा सहद की मातरा मिलाना है और फिर इसको दो से तीन महीने तक यूज करना है अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो यह जो नुस्खा है यह आपके बहुत सारे बिमारियों में कामियाब हो सकता है और बहुत सारे बिमारियों में आपको यहां से फायदा मिल सकता है तो दोस्तों कैसा लगा यह ट्रिक्स अगर आपको यह ट्रिक्स पसंद है तो लाइक कीजिए शेयर कर दीजिए अपने उन तमाम दोस्तों के पास जिनको इस तरह की परिशानी है या प्राब्लम है ताकि वो यूज कर सके और जीवन को मंगल में सुख में बना सके तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यबाद इस वीडियों देखने के लिए जय भारत